हाय फ्रेंड्स, आज मैं बनाने वाली हूँ paneer bhurji मसाला, जिसको बनाने में सिर्फ 10 से 15 मिनट लगने वाली हैं। इसकी मज़ेदार बात क्या है पता है? इसका जो बेस है वो काफ़ी मज़ेदार रहेगा, बिल्कुल सूखा नहीं रहेगा बाकी paneer bhurji की तरह। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं एक पैन में डाल रही हूँ दो टेबलस्पून घी। घी ज़रूर डालिएगा फ्रेंड्स, इससे क्या होता है कि फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है सब्ज़ी में। और साथ में मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून ऑयल। साथ में डाल रही हूँ वन टेबल स्पून जीरा, तीन से चार लौंग, एक दालचीनी और दो से तीन ड्राई रेड चिलीज़। साथ साथ में मैं डाल रही हूँ हींग फ्लेवर के लिए और कुछ ग्रीन इलायचीज़ और एक तेज़ पत्ता। तेज़ पत्ता डालना मत भूलिएगा फ्रेंड्स, इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और अभी हम इसको फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। इन खड़े मसालों को जब हम घी में भूनते हैं तो काफ़ी अच्छी खुशबू आती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये भुन गए हैं। अभी हम इसमें डालेंगे एक चॉप्ड अनियन, इसको मैंने बारीक कट करके रखा था। अभी इसको फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक या फिर जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो बारीक कटी हुई भी डाल सकते हैं, उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में मैंने डाली है कुछ ग्रीन चिलीज, दो से तीन पीस। अब इनको भी भूनेंगे एक से दो मिनट के लिए या फिर जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए फ्रेंड्स, प्याज का कलर गोल्डन ब्राउन होने ही लगा है। इस स्टेज पर हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और अब हम डालेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले डालने में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ Kashmiri red chilli powder two tablespoon, साथ में वन टेबलस्पून धनिया पाउडर और हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर। उसी के साथ हाफ टेबल स्पून गरम मसाला, आप एक्सटेंड भी कर सकते हैं। वन टेबल स्पून बेसन, थोड़ी ग्रेवी क्या हो जाए, गाढ़ी हो जाए उसके लिए, और साथ में ही थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब इनको भी मिक्स करेंगे हम एक से दो मिनट के लिए, जब तक कि मसाले अच्छे से मिक्स ना हो जाएं प्याज के साथ और इनका कच्चापन वगैरह ना निकल जाए। बेसन फ्रेंड्स मैंने इसलिए डाला है ताकि ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो जाए। अगर आप ना डालना चाहें तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए बेसन हमारा अच्छे से भुन गया है। कैसे पता चले तो ऊपर जो है झाग आ गई है, इसका मतलब कच्चापन उसमें नहीं रहा। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा पानी और मसालों को अच्छे से घुमाएंगे एक से दो मिनट के लिए। पानी डालने से क्या होता है फ्रेंड्स, मसाले जलेंगे नहीं और अच्छे से उनकी भुनाई हो जाएगी। आप देख सकते हैं प्याज में मसाले कितने अच्छे से पानी के साथ बॉईल हो रहे हैं। इस स्टेज पर हम डाल देंगे दो से तीन टमाटर के प्यूरी। इसको मैंने पहले बना के रखा था, मैंने प्यूरी बना के रखा था। आप चाहें तो इसके छोटे पीसेस में कट करके भी डाल सकते हैं, अगर प्यूरी डालना चाहे तो प्यूरी भी डाल सकते हैं। अब हम इसको पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। अब मैं डाल रही हूँ इसमें वन टेबल स्पून नमक, ताकि जो टमाटर हैं वो जल्दी से पक जाएं।
आप चाहें तो इस स्टेज पे थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं। अब हम इसको रखेंगे लो मीडियम फ्लेम पर और पकाएँगे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए। लेड हटाकर चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑयल ऊपर आ गया है और टमाटर भी रिड्यूस हो गए हैं, मतलब पक गए हैं। इसको मिक्स कर लेंगे थोड़ा और अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ दो से तीन टेबलस्पून फ्रेश दही जो मेरे पास था। इससे क्या होगा, जो ग्रेवी है वो क्रीमीनेस बनेगी। और साथ ही मैं यूज कर रही हूँ दो टेबलस्पून मलाई भी, जिससे अच्छी कंसिस्टेंसी भी आ जाएगी। मलाई की जगह फ्रेंड्स आप काजू को भिगोकर उसका पेस्ट भी डाल सकते हैं रिचनेस के लिए, या फिर अगर आपके पास मलाई है तो मलाई डाल दीजिएगा, या फिर आप जो दही है उसको ज़्यादा डाल दीजिएगा। इससे क्या होता है, जो हमारी ये पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है, रिच और काफ़ी क्रीमी बनती है। फाइनली अभी नंबर आता है पनीर का। तो पनीर को आपको ग्रेट नहीं करना है, हाथ से ही ऐसे मैश करके डाल दीजिएगा और चूरा करके बिल्कुल नहीं डालना है, क्योंकि हम बना रहे हैं सब्जी, हलवा बिल्कुल नहीं बनाना। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ स्लिट ग्रीन चिलीज़। फ्रेंड्स ये वाली रेसिपी मेरी फैमिली फेवरेट है, क्योंकि जैसे कि वीकेंड आता है तो हमें झटपट से सब्जी भी बनानी है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी है, तो आसानी से जल्दी झटपट बन जाती है। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो please like share and subscribe my channel. अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करना ना भूलिएगा। तो देखा, बेस के साथ हमने पनीर को भून लिया दो से तीन मिनट के लिए। अब मैं इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालूँगी, क्योंकि हम ग्रेवी बनाने जा रहे हैं। और अब इसको हम ढककर पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए। लिड हटाकर चेक करते हैं। ये देखिए तेल एकदम सतह पर आ गया। इसका मतलब हमारी सब्जी अच्छे से पक गई है, बन गई है, बिल्कुल भी कच्चापन सब्जी में है नहीं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सर्व करने के लिए ये रेडी है। अगर आप इसके ऊपर कुछ धनिया वगैरह डालना चाहें गार्निशिंग के लिए तो आप वो भी डाल सकते हैं। It's up to you. Last finishing के लिए मैं डाल रही हूँ मेरी पर्सनल फेवरेट कस्तूरी मेथी और फ्रेश धनिया की कुछ पत्तियाँ। और अब हम इसको मिक्स करके पकाएंगे सिर्फ एक मिनट के लिए। हमारी सब्जी रेडी है फ्रेंड्स। आप इसको खा सकते हैं पूरी के साथ, चावल के साथ, जिसके साथ आपको खाना है। अभी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू रेसिपी के साथ। Bye bye.